हेलो दोस्तों, उत्कर्ष परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, बिहार भ्रमण पर फिर से एक बार निकलते हैं और इस बार भ्रमण के श्रृंखला में हम लोग देखेंगे कि बिहार के चर्चित वन्य जीव अभ्यारण्य, बिहार के दोस्तों जो Tiger Reserve है या पक्षी विहार हैं, कौन कौन से हैं, कहाँ कहाँ पर हैं, इन सब के बारे में भ्रमण किया जाए, घूमा जाए बिहार के अड़तीसों जिलों के क्षेत्रों में और वहां से ढूंढ करके लाते हैं एक एक चर्चित Tiger Reserve, वन्य जीव अभ्यारण्य और पक्षी विहार। तो हैं सभी लोग तैयार? तो चलिए दोस्तों लेके चलते हैं आपको। तो सबसे पहले भाई बिहार के प्रमुख Tiger Reserve एवं अभ्यारण्य पक्षी विहार में अगर देखा जाए दोस्तों तो सबसे पहला नाम दर्ज होगा किसका? Valmiki Tiger Reserve. ध्यान रखना, अभी तक बिहार में अगर देखेंगे तो एकमात्र Tiger Reserve के तौर पर यह डेवलप्ड किया गया। इसके अलावा दोस्तों ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र बनता है पश्चिमी चंपारण में नेशनल पार्क, क्या होता है, राष्ट्रीय उद्यान के संबंधों में भी इसको जाना जाता है। तो Valmiki Tiger Reserve भाई पश्चिमी चंपारण में ध्यान रखेंगे। यहां से खास भीम बांध अभ्यारण्य, कई बार एग्जाम में टपका कि भीम बांध अभ्यारण्य कहां पर है, फाइनल नॉक मुंगेर के अंदर। कहां पर? मुंगेर के अंदर। गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य को लेके चर्चा बिहार में, तो गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य कहां पर मिलेगा हम लोगों को? तो ये मिलेगा भाई गया के अंदर। कहां पर? गया के अंदर जाकर के ढूंढेंगे। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, दूसरे जिले में चला जाए। एक पंत वन्य प्राणी अभ्यारण्य को लेकर चर्चा रहती है। तो पंत वन्य प्राणी अभ्यारण्य दोस्तों अगर देखा जाए तो ये नालंदा राजगीर के अंदर हम लोगों को मिलेगा। कहां पर? नालंदा राजगीर के अंदर। यहां से ध्यान रखिएगा। उदयपुर वन्य प्राणी अभ्यारण्य अगर हम लोग फाइंड करेंगे तो यह भी आपको मिलेगा पश्चिमी चंपारण में। कहां पर? यह भी आपको मिल जाएगा पश्चिमी चंपारण, ये इसका ठिकाना हो जाएगा। कैमूर अभ्यारण्य अगर देखा जाए दोस्तों तो ये भी विस्तृत अभ्यारण्य के तौर पर बिहार के दक्षिण पश्चिम हिस्से में जब आप आएंगे तो रोहतास एवं कैमूर जिले में इसका विस्तार है। हालांकि दोस्तों कैमूर अभ्यारण्य अगर देखा जाए तो ये उत्तर प्रदेश के साथ सीमा से लगा हुआ है, तो इसी हिसाब में इसका क्षेत्र उत्तर प्रदेश में भी जाता है। तो उत्तर प्रदेश में भी कैमूर अभ्यारण्य के नाम से वहां पर इसका प्रबंधन है। इसके साथ साथ बिहार में रोहतास एवं कैमूर में इसका प्रबंधन चलता है अपने बिहार के अंदर, यह ध्यान रखिएगा। नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य अभी हाल ही में दोस्तों नागी नकटा डैम जो है यहाँ पर क्या हुआ था, प्रदेश का पहला पक्षी महोत्सव कलरव का आयोजन हुआ था, याद आ रहा है। तो नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य कहां पर? जमुई के अंदर रहेगा भाई, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में जब आएगा तो यहां से टिक करेंगे। इसके अलावा नकटी डैम, यही दोस्तों नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य, यह भी कहां पर है? जमुई के अंदर है। तो यहां से अगर देखेंगे तो दोनों सेक्टर, नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य जमुई, इसके अलावा नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य जमुई। तो इन दोनों को संयुक्त रूप से मिलाकर के दोस्तों बिहार के पहले पक्षी महोत्सव कलरव का आयोजन यहीं पर हुआ था। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान बिहार का एकमात्र, ये दोस्तों अगर देखेंगे तो बिहार का क्या है, एकमात्र नेशनल पार्क, एकमात्र नेशनल पार्क है राष्ट्रीय उद्यान, ये है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान। Valmiki Tiger Reserve के तौर पर भी है और राष्ट्रीय उद्यान के तौर पे। क्षेत्र तो पश्चिमी चंपारण आप सभी को पहले से ही पता है। कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य कहां पर है भाई बिहार में? तो कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य ध्यान रखिएगा बेगूसराय के अंदर। और ये है बेगूसराय के दोस्तों ये कांवर पक्षी अभ्यारण्य का दृश्य जो आप यहां पर देख पा रहे हैं, तो ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे घूमते हुए चलिए निकलिए। तो आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो चलते चलते पहुंच जाएंगे आप भागलपुर, और भागलपुर में जाएंगे तो यहां पर मिलेगा विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य। यह दोस्तों आपके एग्जाम में विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य भागलपुर चलते चलते बहुत बार एग्जाम में पहुंच चुका है, तो अब की बार आर्या पार करिएगा। कटिहार चलिए भाई, कटिहार में अगर आप जाएंगे तो यहां पर मिलेगा आपको गोगा बिल पक्षी विहार। कटिहार में अगर आप चले जाते हैं तो आपको क्या मिलेगा, गोगा बिल पक्षी विहार मिलेगा। दरभंगा में दोस्तों अगर एंट्री कर गए तो कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य आपको दरभंगा में प्राप्त हो जाएगा। तो कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य दरभंगा के अंदर। सलीम अली जुब्बा साहनी बरैला झील पक्षी अभ्यारण्य अगर देखेंगे तो ये आपको वैशाली के अंदर प्राप्त हो जाएगा भाई। तो चलिए वैशाली को भी यहां से पकड़ लीजिए। सरिया मन पक्षी विहार दोस्तों, सरिया मन पक्षी विहार ये जरा कंफ्यूज करता है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। सरिया मन पक्षी विहार जो है ये कहां पर है, ये है पश्चिमी चंपारण के अंदर। जी हाँ दोस्तों, वही पश्चिमी चंपारण जहां पर वाल्मीकि टाइगर, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है, वहीं पर है आपका सरिया मन पक्षी विहार हो जाएगा। चलो आगे देखते हैं दोस्तों, आगे क्या निकलता है। तो घूमते घूमते जरा अररिया भी चलिए भाई। अररिया में दोस्तों दो दो क्षेत्र आपको मिलेगा। एक तो आपको मिलेगा परमान डॉल्फिन अभ्यारण्य अररिया के अंदर, इसके अलावा हरिया बारा हिरण पार्क भी आपको मिलेगा अररिया के अंदर। तो अररिया दो क्षेत्रों के लिए हो जाएगा प्रसिद्ध है, ये ध्यान रखिएगा। सुहियान पक्षी विहार दोस्तों अगर फाइंड करेंगे, सुहियान पक्षी विहार कई बार आपके एग्जाम में पूछा, तो ये भोजपुर क्षेत्र में बनेगा। कहां पर? भोजपुर क्षेत्र में ये बनेगा सुहियान पक्षी विहार भोजपुर। भोजपुर का क्षेत्र अगर देखेंगे तो वर्तमान में इसको दोस्तों हम लोग सारण, क्या है, बिहार का जो सारण जिला है उसके अंतर्गत इसको रखते हैं। और इसके अलावा कारकटगढ़ मगरमच्छ संरक्षण रिजर्व, ये दोस्तों कैमूर में प्रस्तावित है, यानी निर्माणाधीन है, जो कि मगरमच्छ संरक्षण रिजर्व के तौर पर विकसित किया जा रहा है। तो कैमूर में दोस्तों स्थान का नाम जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये स्थल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कराकटगढ़ मगरमच्छ संरक्षण रिजर्व कैमूर में प्रस्तावित है और इसका निर्माण कार्य चल रहा है, यहां से रखेंगे। इसके अलावा भाई रजौली वन्य जीव अभ्यारण्य, रजौली वन्य जीव अभ्यारण्य अगर देखेंगे तो ये प्रदेश के नवादा में आपको मिलेगा। और कैमूर Tiger Reserve, दोस्तों हमने आपको शुरू में बताया था कि बिहार में अभी एक ही Tiger Reserve है और वो है Valmiki Tiger Reserve. एक दोस्तों प्रस्तावित है, एक Tiger Reserve बिहार में क्या है, प्रस्तावित है, जो कैमूर रेंज में डेवलप किया जा रहा है। कहां पर? बिहार के दक्षिण पश्चिम में आप आएंगे तो कैमूर रेंज में इसको डेवलप किया जा रहा है, जो कैमूर Tiger Reserve के नाम से इस क्षेत्र में जाना जाएगा, इसका ध्यान रखिएगा। तो ये दोस्तों बिहार के महत्वपूर्ण चर्चित चर्चित वन्य जीव अभ्यारण्य, पक्षी विहार, जिनको लेकर के आपके एग्जाम में लगातार यहां से प्रश्न बनते रहते हैं। वैसे दोस्तों अभी बिहार में अगर देखा जाए तो विहंगम दृश्यों में प्राकृतिक पर्यटन के लिए अभी बहुत ढेर सारी चीजें हैं, इतनी चीजें हैं कि घूमिए अपना बिहार तो दोस्तों कई बार आपको प्यार होगा इस बिहार की धरती से, जो कि प्राकृतिक धरोहर की एक अनोखी विरासत, अनोखे इतिहास के साथ संजो करके लेकर के भारतवर्ष के अंदर विद्यमान है। तो ये है भाई अपना बिहार। तो रखिए अपना विशेष ख्याल, बिहार को लेकर के जाइए सबसे आगे। अपना बिहार, हम सबका बिहार, स्वच्छ बिहार, प्रसन्न बिहार, खुशहाल बिहार। तो मिलते हैं दोस्तों बिहार की अगली श्रृंखला में, तब तक के लिए जय हिंद।